अगर आपके पास Redmi 10A या 12C या कोई और मॉडल है तो उसके अंदर आप notification sound को किस तरीके से चेंज कर सकते हो। notification sound change करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है, उसके बाद नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद साउंड एंड वाइब्रेट का ऑप्शन होगा, इस पर टैप कर देना है। जैसे पे टैप करोगे नोटिफिकेशन का ऑप्शन शो हो जाएगा। इस पर टैप करने के बाद आपको यहाँ पर किस तरीके की नोटिफिकेशन चाहिए, आपको लव में चाहिए तो आप लव में क्लिक कर दोगे। सुनने के लिए आपको साइड में क्लिक कर देना है और इसके बाद आपको लगाना है तो क्या करना है, एक बार इस पर बेल पे क्लिक कर देना है और ओके पे क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। अब जैसे ही आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा सेट हो चुका है। इस तरीके से मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा जो क्या है नेम शो हो गया है टून का। फिर उसके बाद अगर हमें आपने कोई चीज़ डाउनलोड कर रखी है, आपको न कोई सॉन्ग या कोई भजन डाउनलोड कर रखा है, अगर आपको वो लगाना है अपने टून पे तो करना क्या आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे पे क्लिक करोगे आपको किसी पे भी क्लिक कर देना है जिसमें भी आपका हो। तो यहाँ पर मैं इसको कर लेता हूँ। जैसे पे करूँगा मैं एक बार यहाँ पर ओके कर दूँगा और बैक जाऊँगा तो यहाँ पर आप देखते हो हमारे ये सेट हो चुका है। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद यहाँ से ओके कर दूँगा और हमको यहाँ पर फाइव सेकेंड तक रुकना है और हमारा ये सेट हो जाएगा इस तरीके से। तो इस तरीके से आप अपने फ़ोन में भी notification sound को चेंज कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।